अकोला में एक ही दिन में कोरोना के पांच पॉजिटिव मरीज पाए जाने के बाद कई एरिया को सील किया गया है। मनपा की आरोग्य टीमें सर्वेक्षण कर रही है, जिसका मुआयना पुलिस अधीक्षक समेत मनपा आयुक्त ने किया। रविवार को सिंधी कैंप के 41 वर्षीय ठोक किराना व्यवसायी कोरोना पॉजिटिव पाया गया था, जिसके बाद जिला प्रशासन ने उसके संपर्क में आने वाले सैंतालीस लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया था। उनके सैंपल्स जांच के लिए भेजे गए थे, जिसमें से 41 की रिपोर्ट आई थी, जिसमें पांच लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। सभी पॉजिटिव सिंधी कैंप के पहले पॉजिटिव मरीज के संपर्क में थे, जिसमें मरीज की पत्नी, 10 वर्षीय बेटा, भाभी तथा न्यू भीमनगर में रहने वाले दो नौकरों का समावेश है। इस रिपोर्ट के बाद अकोला शहर में हड़कंप मच गया था, जिसके तुरंत बाद कृषि नगर परिसर को सील किया गया। अब तक अकोला में बैदपुरा परिसर, अकोट फाइल परिसर, सिंधी कैंप परिसर, जीएमडी मार्केट का कुछ भाग और कृषि नगर परिसर को सील किया गया है। इन सभी सील किए गए परिसरों का मुआयना जिला पुलिस अधीक्षक अमोघ गांवकर, उप विभागीय अधिकारी डॉक्टर नीलेश अपार, महानगर पालिका आयुक्त संजय कापड़नीस ने किया। इस अवसर पर वरिष्ठ अधिकारियों ने नागरिकों से अपील की है कि सर्वे करने वाली मनपा की टीमों को सहयोग करें। सील किए गए परिसरों में सैनिटाइजर का छिड़काव करने का काम शुरू किया गया है। मनपा की आरोग्य टीमें भी सर्वेक्षण कर रही है। इस दौरान वरिष्ठ अधिकारियों ने क्षेत्रीय अधिकारी अजय गुजर, संदीप गावंडे, विठ्ठल देवकते, राजेंद्र ठाकरे, आरोग्य विभाग प्रमुख प्रशांत राजूरकर, आरोग्य निरीक्षक को आवश्यक निर्देश दिए। कृषिनगर के न्यू भीमनगर परिसर को कंटेनमेंट एरिया घोषित किया गया है। एक ही दिन में कोरोना पॉजिटिव के पांच मरीज पाए जाने के कारण जिला प्रशासन के माथे पर चिंता की लकीरें और अधिक गहरी हो गई है।